हेलो दोस्तों कैसे आप साथ से भी कैस स्वागत हैं अमारे इस वीडियो में दोस्तों तो यह वीडियो में जो बात करूँगा जितना भी लेटेस्ट न्यूज आ रहा है सारा अप्डेट्स के रिलेटेड जो बात करूँगा MIUI 11 का भी और MIUI 12 का भी तो यह बहुत सारे डिवास को जो है रिसेंटली मिलना चालू हो गया है लेटेस्ट अपडेट्स तो अगर आप यह शामिया कोई भी फोन यूज करते हैं तो यह वीडियो को देखते रहेगा इसमें जो आपको सारा जीतरा भी न्यूज आ रहा है करके नोटिक्रिकेशन का जो बेलों से बजा दीजेगा दोस्तों तो चलिए दोस्तों बिना कुछ टाइम वेस्ट ना करें सबसे पहले बात करते हैं कि कौन-कौन सा जो अब्रेट से वह रोल आउट होना चालू हो रहा है अभी इंडिया के लिए तो यार इंडिया में जो दूसरा अब्रेट आगिया है तो मैं आपको बता जाता हूं कि अगर आप रेडिमी के 20 यूज़ करते हैं तो आपको बहुत ही जल्दी अब्रेट मिल जाएगा यहाला कि यह जो अब्रेट यह सबको रिसीव नहीं हुआ है बस पार्शल लोग को यह रिसीव हुआ यानि कि जो है एंड्रोइट 10 से रिलेटेट अब्रेट जो है ग्लोबल में देखने को मिल गया है और सारे से इंडिया में भी बहुत सारी यूज़र्स को यह अब्रेट देखने को मिल गया है दोस्तों अगर बात करें MIUI 12 का बीटा अब्रेट का न्यूस का किया लेटेस कौन सा वर चलाते हैं उन सभी के लिए गुद न्यूस है क्योंकि Redmi Note 8 का MIUI 12 और Android 10 का जो टेस्टिंग है वो चालू हो गया है और हम लग बोल सकते हैं बहुत ही जल्दी खतम होने वाला है और जैसे ही यार चायना में जो टेस्टिंग वेस्टिंग रहता है वो सब खतम हो जाता है उसी यहां पर आप देख सकते हैं इसको पढ़के किया बाकी रिजन्स के लिए यानि की इस शुड़ बी रिलीज्ट विदिन ए फोर्टनाइट देन अधर रिजन्स विल स्टार्ट टो गेट अपडेट इसका मतलब यह है कि बहुत ही जल्दी जो है आपको सारे रिजन्स में इ दूसरे निउस की तरफ तो यहां पर आप देख सकते हैं रेडमी 7 यूजर्स के लिए जो है एक नया बहुती बढ़िया निउस है यहां पर जो है बेसिकलि अभी ग्लोबल के लिए है इंडिया के लिए नहीं है लेकिन ग्लोबल के लिए आपको एक और MIY 11 से रिलेटेट जो है देखने को मिल गिया है बात कर इसका वर्जन नंबर का तो 11.0.6.0 रखा गिया है और यह जो अपडेट है वो अभी ग्लोबल के लिए आया है इंडिया के लिए नहीं आया है लेकिन बहुत ही जल्दी यार इंडिया के लिए भी लाउंच हो जाएगा क्योंकि आपको बहुत जल्दी जो है डिवी नौट 8 में जो अप्डेट है वो देखने को मिल जाएगा क्योंकि पहले जो डिवी नौट 8 का टेस्टिंग हो रहा था उसे सस्पेंड कर दिया गया रहा और अभी जो बहुत ही जल्दी टेस्टिंग कम्प्लीट होके जो है आपको से वो भी देखने को मिल जाता है अपडेट का साइस का बात करें तो यह काफी छोटा है 45.90 MB का है दोस्तों तो यही है यह सारे न्यूज को मैंने छोचा कि यह एक ही छोटे से वीडियो में कवर कर दिया जाए और याद रखिए कि दूस्तों यह रोजा ना इसी तरह से बहु वीडियो अच्छा लगागा अच्छा लगता है और जाओ से लाइक कर दीजिएगा बाबाए दोस्तों एंड टेक केर